घर में door लगाने जा रहे हो और आइडिया नहीं लग रहा है कि कौन सा door कहां लगाएं, जैसे बाथरूम में क्या door लगना चाहिए, हमारा मेन door कौन सा होना चाहिए, अंदर के कौन से door होने चाहिए और उन पे खर्चा कितना आने वाला है। ये वीडियो देख लो, आपको हर एक door का खर्चा पता चल जाएगा कि अगर हम पीवीसी का door लगवाते हैं उसमें कितना खर्चा आएगा, flush door लगाते हैं उसमें कितना खर्चा आएगा, स्टील का गेट लगाते हैं या एमएस का door लगाते हैं तो उसमें कितना खर्चा आने वाला है। एक अच्छा ऑप्शन भी मिल जाएगा, सस्ता door भी मिलेगा और आप बेवकूफ भी नहीं बनोगे, क्योंकि बहुत किस्म आती है और कहीं ना कहीं आपको दुकानदार या कोई फंसा देगा। तो सबसे पहली चीज है, मैं सस्ते से स्टार्ट करता हूं। सबसे सस्ता ऑप्शन क्या है डोर्स में, वो है पीवीसी के door, एल्युमिनियम के door. दो चीजें हैं जो सबसे सस्ती आती हैं। पीवीसी का door आप अपने बाथरूम में, टॉयलेट में लगवाते हो तो उसका फायदा क्या है, एक तो वो लुक पूरी लकड़ी के door की देगा, मतलब लुक आपको ये लगेगा ही नहीं कि ये पीवीसी का door है, क्योंकि आजकल बहुत ऑप्शन आ गया है पीवीसी की door में, लकड़ी की तरह चाहिए, जो आपको डिजाइन चाहिए वो मिल जाएगा, लेकिन वो सस्ता बहुत होता है। एक तो सस्ता भी है और खराब भी नहीं होगा बाथरूम और टॉयलेट में जब हम उसे लगाते हैं। तो अगर हमें बाथरूम और टॉयलेट में door लगाना है, दो बाई सात का door बहुत बड़ा है, मतलब दो फुट बाय सात फुट का, तो हमारा हो गया अप्रोक्स चौदह स्क्वायर फुट। चौदह स्क्वायर फुट। तो इस समय जो अच्छा पीवीसी का door मिलता है, इसमें दो किस्म आती है, एक होता है हॉलो door, एक होता है सॉलिड door. हॉलो door कौन सा हो गया, जो अंदर से थोड़ा खाली होता है, उसकी क्वालिटी इतनी ज्यादा अच्छी नहीं होती है। आप वहां हॉलो door लगा सकते हो जहां रेंट पे देना है, जहां इतनी ज्यादा उस door को यूज नहीं करना है। लेकिन अगर आपको अपने घर में लगवाना है तो सॉलिड door के साथ जाओ। सॉलिड door आपको इस समय स्टार्ट हो जाएगा एक सौ नब्बे रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। अगर दो बाई सात का दरवाजा लगा रहे हैं, दो बाई सात इंटू चौदह स्क्वायर फीट और फोर्टीन इंटू एक सौ नब्बे करेंगे तो अप्रॉक्स छब्बीस सौ रुपए का हमारा दरवाजा आता है। मतलब अगर आप पकड़ के चलो आपका पच्चीस सौ से पैंतीस सौ रुपए के बीच में पीवीसी का एक अच्छा door आ जाता है। फिर आता है एल्युमिनियम का door, वो भी हम अपनी कहाँ लगा सकते हैं, बाथरूम और उसमें, वो भी खराब नहीं होता है। तो वो आपको दो बाई सात का सेम दरवाजा अगर आपको लगवाना होगा तो आपको वो तीन हजार तक पड़ जाता है, मतलब तीन हजार से चार हजार रुपए के बीच एक अच्छा एल्युमिनियम का door मिल जाता है। लेकिन इसकी लुक थोड़ी कम होती है pvc door की। pvc door बहुत अच्छा दिखता है, एक तो वुडन में भी दिखेगा और एल्युमिनियम door आप लगा सकते हो अगर आपको लाइफ लॉन्ग चाहिए, मतलब वो खराब नहीं होता। एल्युमिनियम door कभी खराब नहीं होगा। पीवीसी का ये है कि थोड़ा टूटने के चांसेस हो जाते हैं, लेकिन एल्युमिनियम door खराब नहीं होगा। कि आपको थोड़ी क्वालिटी अच्छी करनी है तो लैमिनेट door इसमें अच्छे हैं। लैमिनेट door कौन से हो गए, सेम door दिखते हैं, दिखने में सेम रहेंगे, लेकिन उसमें जो बोर्ड होगा पीछे वो अच्छा होगा और उसके ऊपर माइका लैमिनेट लगाया होगा, उसमें आपको वेराइटीज कलर्स बहुत ज्यादा मिल जाते हैं लैमिनेट door. और मोस्टली आप होटल्स वगैरह चले जाओ, लोग अपने घर में लैमिनेट door ही लगा रहे हैं। थोड़ा खर्चा बढ़ जाता है इसमें। जैसे तीन बाई सात का अगर हम दरवाजा अपने घर में लैमिनेट का लगवाते हैं तो हमें ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट से अच्छी क्वालिटी का door स्टार्ट हो जाता है। तो इक्कीस स्क्वायर फुट इंटू ढाई सौ करते हैं, कुछ सात हजार तीन सौ पचास रुपए का एक अच्छी क्वालिटी का, बेस्ट क्वालिटी का लैमिनेट door हमें मिल जाएगा। इसमें दो सौ रुपए वाला भी आता है, वो भी लगा सकते हो, वो भी अच्छी क्वालिटी का। मतलब मैं अगर पकड़ के चलूं तो पाँच हज़ार से सात हज़ार रुपए के बीच आपको लेमिनेटेड door एक अच्छी क्वालिटी का अपने घर के लिए मिल जाएगा। और इसी के साथ साथ एक कंपैरिजन है WPC door. Laminated door और wpc door की सेम क्वालिटी है। तो अगर आप wpc door भी अपने घर पे लगवाते हो, उसकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। Wpc door आपको दो सौ तीस रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से स्टार्ट हो जाता है। मतलब आप अपने घर में लैमिनेट door भी लगा सकते हो, wpc door भी लगा सकते हो, दोनों की क्वालिटी भी अच्छी है, देखने में भी सुंदर दिखते हैं और खर्चा भी सेम पड़ता है। तो इनमें से दोनों में से आप चूज कर सकते हो। फिर हम बात करते हैं थोड़ा बाहर अच्छी क्वालिटी पे चलते हैं। अपना मेन door, जो मेन door होता है उसको हम सबसे अच्छा बनाना है। उसके लिए आपको हमेशा क्या करना है, टीक वुड, मतलब टीक वुड के door आते हैं, सागवान हो गए, पॉपुलर हो गया, जो लकड़ी के door आते हैं उनको बनाना है। तो लकड़ी के door हमें थोड़े महंगे पड़ जाते हैं एज कंपेयर टू जो बाकी हमें flush door, laminate door use किए। लेकिन मेन door अगर लकड़ी का होगा, अच्छी क्वालिटी का होगा, उसकी लाइफ भी बहुत ज़्यादा होती है और देखने में भी वो रॉयल लुक आपके घर को देता है। तो अगर तीन बाई सात का दरवाज़ा आप अपने मेन door में लगवाते हो, ठीक है, बड़ा door रहेगा, बहुत अच्छा लगता है। जितना बड़े door लगाओगे अपने घर में उतना आपका घर लग्जरियस दिखेगा और बड़ा दिखता है। तो तीन बाई सात का अगर हम लगाते हैं, इक्कीस स्क्वायर फीट हो गया, तो कुछ रेट इस समय हज़ार से ग्यारह सौ रुपया पर स्क्वायर फीट हमें खर्चा पड़ जाता है अगर हम टीक वुड या सागवान लगवाने जाते हैं। तो कितना हो गया, अप्रॉक्स बीस हजार से इक्कीस हजार रुपया हमारा खर्चा आ जाता है अगर टीक वुड का एक मेन door बनाने हम तीन बाई सात का जाते हैं। मतलब हजार रुपये पकड़ के चलो पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। एक अगला ऑप्शन हो जाता है आपके पास, आजकल बहुत अच्छे एमएस डोर आ गए, मतलब मार्केट में आप जाओगे तो एमएस डोर ऐसा लगेगा कि लकड़ी के door हैं, और उनकी क्या खासियत क्या है, एमएस डोर एक बार लगवा दिया ना उसके टूटने का डर है, ना उसमें कोई दीमक लगेगा, ना आग लगेगी, मतलब एमएस डोर लाइफ लॉन्ग हो जाते हैं, तीस तीस चालीस चालीस पचास साल तक वो खराब नहीं होते, और उन पर पेंट भी इस तरीके से किया होता है कि लकड़ी की तरह वो दिखते हैं। तो एमएस डोर जो है दो किस्म में आपको मिलेंगे, एक मिलेंगे हाई क्वालिटी के जो ब्रांड हो गए, जैसे टाटा प्रवेश एक है, वो एमएस डोर बनाते हैं, लेकिन उनके जो एमएस डोर के प्राइस है वो बहुत ज्यादा होते हैं। लगा लो तीन बाय सात का दरवाजा अगर एमएस प्रवेश डोर हम लगवाते हैं तीन बाय सात का, इक्कीस स्क्वायर फीट हो गया, तो पकड़ के चलिए तेरह सौ से चौदह सौ रुपया पर स्क्वायर फीट हमारा खर्चा आ जाता है उसमें। लेकिन कंप्लीट door होता है, सिर्फ door नहीं होता है, फ्रेम भी आ जाता है, फिक्सिंग भी आ जाती है, ट्रांसपोर्टेशन भी आती है। लेकिन अगर तेरह सौ से चौदह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट हम देते हैं तो लगा लो हिसाब हमारा खर्चा पच्चीस से तीस हजार पैंतीस हजार रुपया चला जाता है एक door लगवाने का। लेकिन इसमें एक ऑप्शन और है कि सेम जैसे टाटा प्रवेश के door है, आप लोकल कंपनी में चले जाओ, लोकल ब्रांड में चले जाओ, आधे प्राइस में हो जाएंगे। मतलब तीन बाई सात का अगर वो दरवाजा लगवाते हैं, छह सौ से सात सौ रुपये पर स्क्वायर फीट हमें मिलने लग पड़ते हैं। तो जो door हमने पच्चीस से तीस हजार रुपए में लगाया था वो हमें पंद्रह से सोलह हजार रुपए में सेम लुक वाला दरवाजा कंप्लीट फ्रेम के साथ मिल जाता है। Door इस समय सबसे बेस्ट ऑप्शन है क्योंकि उसमें लुक काफी ज्यादा अच्छी मिल जाती है, कलर्स काफी ज्यादा अच्छे मिल जाते हैं और पैटर्न्स काफी अच्छे मिल जाते हैं। लेकिन जितने ज्यादा कलर्स पैटर्न रहते हैं उतनी ही ज़्यादा क्वालिटी उसमें आती है। और जब आप Flush door लेने जाते हो तो आप बेवकूफ़ बन जाते हो, क्योंकि इसमें बहुत वेराइटी है, बहुत टाइप है और सस्ता door आपको महंगे में चिपका सकता है। जब भी Flush door लेनी है, ये दस चीज़ें चेक कर लेना, फिर आपको एक अच्छा Flush door मिल जाएगा। सबसे पहली चीज़, जब हम मार्केट से Flush door लेने जाते हैं तो हमें पचास रुपये पर स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाता है। कितना? पचास रुपये। उससे सस्ते में भी देते हैं, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। लोग Flush door में सिर्फ भूसा और थोड़ी बहुत लकड़ी डाल के बेच रहे हैं, उसका वेट भी बहुत ज़्यादा, वजन ज़्यादा होता है और बाहर से क्योंकि शीट्स लगाई हुई हैं और आपको तो लगता है बहुत बढ़िया door है और ये हमें दो हज़ार रुपये में मिल रहा है, लेकिन बहुत जोल जाल होता है, अंदर सब कुछ होता है उसका। देखो, तीन किस्म के door आपको देखने को मिलेंगे। एक होते हैं अंदर से हॉलो होते हैं, दूसरे सेमी सॉलिड थोड़ा बहुत अंदर भरा होता है, और एक होता है सॉलिड। हॉलो door कौन से हो गए? जिसके अंदर थोड़ी बहुत लकड़ी डाली होती है, भूसा डाला होता है, वो door आपको सस्ते में मिल जाएंगे। वो door वहां यूज करने जहां ना आपको कोई आवाज़ की इंसुलेशन उसमें इतनी ज़्यादा नहीं होती, थोड़े टाइम बाद वो ख़राब होने के चांसेस हो जाते हैं। तो हॉलो वाले तो मेरे ख्याल में नहीं लेने हैं, वो आपको पचास रुपये चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से मार्केट में मिल जाएगा। मतलब दो हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाता है Flush door मार्केट में। आगे मैं बताऊंगा आपको कि जब कारपेंटर से बनाते हैं कितना खर्चा आता है, लेकिन अगर हम समझ लें, अगर मार्केट से आपको लेने जाना है Flush door, आपको मैंने जैसे बताया पचास रुपये पर स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाएंगे, <clears throat> फिर साठ भी होगा, सत्तर भी होगा, अस्सी भी होगा, जैसे जैसे ब्रांड बढ़ता जाएगा। और साथ ही साथ आपको देखना है कि वो अंदर से हॉलो ना हो, वो वाला कभी नहीं लेना है, सॉलिड लेना है, ये चीज़ आपको चेक कर लेनी है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ देखना, वो बी डब्ल्यू पी ग्रेड होना चाहिए। अगर V W grade P grade होगा, आप उसको बाथरूम में लगाओ, किचन में लगाओ, बाहर में लगाओ, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। लेकिन बी डब्ल्यू पी से कम ग्रेड भी होते हैं, ठीक है, वो बी डब्ल्यू आर हो गया या एम आर ग्रेड के दरवाजे भी होते हैं, उनको क्या होता है, पानी से ख़राब होने के चांसेस होते हैं। तो कि बाथरूम, किचन और पानी वाले एरिया के लिए B W P double grade का ही Flush door लेना, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। और बाकी आपको अगर हम एग्जांपल लेते हैं, तीन बाय सात का door है, ठीक है, इतना ही लगता है हमारे घर पे। अगर पचास रुपये भी हम पर स्क्वायर फीट के हिसाब से पकड़ते हैं तो दो हज़ार रुपये से लगभग आपको मिल जाएगा। जैसे सौ वाला होगा तो चार पाँच हज़ार रुपये का आपको एक अच्छा door अपने घर के लिए Flush door मिल जाता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, जब भी आपको अपने घर में Flush door लगाना है, बड़ा सा बड़ा साइज़ रखना, चार बाय आठ का कम से कम साइज़ रखोगे तो घर बहुत प्रीमियम लगता है। मेन जो बाहर का दरवाज़ा रहेगा वो साढ़े चार बाय नौ का रखना है, अंदर के साढ़े तीन बाय आठ बहुत अच्छे दरवाजे लगते हैं। जितना बड़ा होगा उतना बड़ा रूम दिखेगा। और कलर आपको हमेशा कौन सा लेना है Flush door में, जो आपका फ्लोरिंग का कलर होगा वही door रखोगे तो रूम भी बड़ा दिखेगा और प्रीमियम रिच लुक आती है। और ब्राउन, आजकल बेज कलर के, वाइट कलर के, ब्लू कलर के बहुत अच्छे कंट्रास्ट में अच्छे लगते हैं। लेकिन अगर आपको इतना कंट्रास्ट में नहीं जाना है, उसके लिए काफ़ी आपको इंटीरियर में वर्क करना पड़ेगा, तो सिंपल आप ब्राउन कलर्स में जाइए और वुडन के साथ मैच करके लेना। अभी हम कारपेंटर का रेट देखते हैं कितना खर्चा पड़ता है। कॉस्ट कौन सी है? 2024 की है, 2023 से थोड़ा महंगा हुआ है। बोर्ड जो आपको लेना है, मैंने बता दिया आपको कौन सा लेना है, सॉलिड कोर अगर वो सॉलिड कोर दे देता है अच्छी बात है, अगर नहीं उसको पता चलता फिर पूछना बी डब्ल्यू पी दे दो, मतलब ये ठीक है, सॉलिड कोर भी पूछना है, बी डब्ल्यू पी भी। बी डब्ल्यू पी ये होगा कि पानी से या गर्मी से ये खराब नहीं होता। बी डब्ल्यू पी बोर्ड ही आपको लेना है, 710 ग्रेड उस पर देख लेना। बोर्ड लेने से पहले ये चीजें देखनी होती हैं, तभी हमें अच्छा पता चलेगा कि अच्छा door है कि बोर्ड है कि नहीं है। तो सात बाई तीन का door हम लोग लगवाते हैं मोस्टली, ये घर पे लगता है। आपका जितना भी door होगा वो यहाँ लिख लेना, सात बाई चार, सात बाई पांच। तो मेरा सात बाई तीन का door था, तो 21 स्क्वायर फुट का हमारा door का एरिया बन गया, हमें चाहिए होगा ये 21 स्क्वायर फुट। और जो मैंने बोर्ड लिया वो मेरे को एक सौ चालीस रुपए पर स्क्वायर फीट पड़ा। 30 एम एम का बोर्ड मैंने लिया। आपको यही बोर्ड सेम 70, 80, 90, 100, 120 ऐसे पर स्क्वायर फीट के हिसाब से मिल जाता है। लेकिन अच्छी क्वालिटी का लोगे, थोड़ा वो महंगा रहता है, आपके एरिया में सस्ता मिल जाता है। बस आपको देखना है सॉलिड कोर है कि बीडब्ल्यूपी, ये दोनों चीजें चेक कर लेना। तो 140 का मेरे को अगर बोर्ड मिला तो 2940 रुपए का मेरे को बोर्ड मिल गया। क्लियर यहां तक मेरे को 2940 का मिला, आपको जितने का मिलेगा रेट डाल देना। फिर उसके दोनों तरफ हमें माइका लगाना होता है, लेमिनेट जिसे हम बोलते हैं, विनीर लगाओ, लेमिनेट लगाओ, जो भी लगाओ। तो दो शीट हमें लग जाती है और एक अच्छी क्वालिटी की विर्गो की या दूसरी कोई भी कंपनी है तो 1100 की हमें अच्छी शीट मिल जाती है। भले आप फ्रंट में अच्छी लगाओ, पीछे दूसरी लगाओ। हमने ब्राउन कलर की लगवाई स्टार्टिंग में, आपने देखा तो हमें एक ग्यारह सौ की एक शीट पड़ी थी। कितना साइज था उसका, आठ बाई चार की शीट वो थी, एक एम एम की थी। आप मोटा मोटी रख सकते हो, जो आजकल प्रिंट वाली आती है वो कर सकते हो, जो मर्जी। तो रेट डाल देना, मैंने 1100 की आई थी, दो शीट थी, 2200 की वो शीटें आ गई। फिर फेविकोल मैरिन मैंने लगवाया, वो जो फेविकोल होता है वो 40 से 50 स्क्वायर फीट एरिया कवर कर लेता है। मैंने एक केजी लगा था मेरा, कईयों का डेढ़ लगता है, कईयों का दो भी लग जाएगा। एक केजी लगा, तीन साढ़े तीन सौ का मेरे को एक डब्बा मिला था वो केजी का, ठीक है, वो लिख दिया खर्चा मैंने यहाँ। हिंजिस चिटकी जो साइड पे जिसपे हमारा दरवाजा लगेगा वो भी लगानी पड़ेंगी, तीन पीस लगाया, साठ रुपए की एक मिली। ऐसे तो 200 की भी आती है, 300 की भी, 800 की भी आती है। तो आपको एसएस की लेनी है 304 या 316 ग्रेड की, बाद में वो सड़े नहीं, खराब नहीं हो और आपके door को पकड़े रखे तो अच्छी क्वालिटी की लेना। साठ रुपए की ठीक ठीक क्वालिटी थी, इससे अच्छी लोगे तो और क्वालिटी मिलेगी, आपकी door को पकड़ के रखेगी। तो तीन, साठ इंटू तीन लगाई मैंने, आप चार भी लगा सकते हो। एक सौ अस्सी रुपए की मैंने वो हिंजेस लगा दी। बोल्ट चिटकनियां ऊपर भी लगेगी, एक नीचे भी लगती है, दो चिटकनियां लगाई मैंने, नब्बे रुपए की वो मेरे को मिली, ठीक है, एक दो लगाई एक सौ अस्सी की। तो आप जितनी मैंने एल्यूमिनियम वाली लगाई थोड़ी सस्ती लगाई, आप एसएस में जाओगे तो महंगी रहेगी। जो लॉक आप कुंडा लगा सकते हो, सिंपल लॉक लगाया सिंपल था मैंने, इसमें आजकल इलेक्ट्रिकल आ गए हैं वो लगा दो, ठीक है, ऑटोमेशन वाले, तो, तो आप पे डिपेंड है, क्योंकि लॉक एक 500 का भी आएगा, 600 का भी, 1000 का भी, और 10,000 का भी आता है, 20,000 का भी आता है, और 15,000, 1500, जितना जो रेंज। तो मैंने 1200 वाला लिया, मेरे को काफी पसंद आया, जैसा ऐसा सामने दिख रहा है ऐसा था वो, ठीक है।
ये लगा दिया। फिर जो स्टॉपर लगाते हैं हम door को, वो भी लगा दिया 125 का वो आ गया हमारा। फिर मैंने स्क्रू जो भी स्क्रू वगैरह इतने ज़्यादा लगते नहीं है, लेकिन मैंने लमसम खर्चा खर्चा जो एक्स्ट्रा खर्चा इधर उधर का वो पकड़ लिया, सौ रुपये वो खर्चा था मेरा। तो सात हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपए का मेरा पूरा door बन के रेडी हो गया मटेरियल के साथ। लेकिन उसको बनाने के लिए, लगाने के लिए लेबर चाहिए थी। तो लेबर जो मेरे एरिया में रेट है नब्बे से पचानवे रुपए पर स्क्वायर फीट। आपके एरिया में सौ से डेढ़ सौ भी हो सकती है, डिपेंड है, मेरी खुद की लेबर है तो नब्बे से पचानवे रुपए लगी। तो इक्कीस स्क्वायर फुट का दरवाजा था, इक्कीस इंटू नब्बे करते हैं तो हमारा कुछ उन्नीस सौ रुपया उन्होंने लिया था, अठारह सौ नब्बे रुपये हमारा खर्चा लेबर का खर्चा आ गया लगाने और बनाने का। तो नौ हजार एक सौ पैंसठ रुपया हमारा खर्चा आ गया एक Flush door को बनाने का। कितना? नौ हजार एक सौ पैंसठ। इक्कीस स्क्वायर फुट का था तो इक्कीस कर देते हैं डिवाइड इसको, तो चार सौ छत्तीस रुपया, चार सौ छत्तीस से साढ़े चार सौ रुपया पर स्क्वायर फीट पड़ जाता है हमें खर्चा door बनाने का।